आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि ताना का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले ताना का अर्थ समझते हैं। ताना का अर्थ होता है व्यंग्य, उपहास, व्यंग्यात्मक टिप्पणी या निंदा। यानी कि किसी का मजाक उड़ाते हुए या किसी का उपहास उड़ाते हुए कोई जो बात कही जाती है तो उसे ताना कहते हैं। तो ताना का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है प्रशंसा। और प्रशंसा का अर्थ होता है कि किसी की सराहना करना या किसी पर अच्छी टिप्पणी करना। तो आइए अब हम ताना और प्रशंसा को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि उसने उसे ताना मारकर बहुत अपमानित किया, या फिर आप कह सकते हैं कि तानों से आहत होकर उसने कुछ कहने से इनकार कर दिया, या फिर आप कह सकते हैं कि प्रशंसा से आत्म-सम्मान बढ़ता है, या फिर आप कह सकते हैं कि प्रशंसा और प्रेरणा से मनोबल ऊंचा रहता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।